हेलो गाइस, वेलकम टू माई यूटूब चलने अगर मैं आपको बोलूँ कि आज मैं एक एसी किरिम के बारे में बात करने वाला हूँ जो हमरी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा हेल्प करती हमरी स्किन का कई ऐसे प्रोब्लम को हटाने में जो कई तरह की केमिकल यूज करने के बाद भी हमरी स्किन पर यसी प्रोब्लम को बिलकुल नहीं अटाती ये एक एसी किरिम के बारे में आज की वीडियो में बात करने वाला हूँ जिसके बेनेफिट हमरी स्किन पर बहुत अच्छे मिलते हैं और इसका यूज करने का बिलकुल अच्छा तरीका आज की वीडियो में आपको बताऊँगा जब हम इसको सही तरह से यूज करते तो अच्छा खासा रिजल्ट हमारी स्किन पर देता है और हमारी स्किन पर किसी प्रकार को सैडिफिक्स बिलकुल नहीं होता है देओगा इस आपने ठेड़ सारी केमिकल करिम यूज करने के बाद आपको एक एसी करिम चाहिए जो हापकी स्किन के कई तरीकी प्रोब्लम हटाने के बाद आपकी स्किन को ना रेडवनेस कर सके और आप regular time तक इसी क्रीम को यूच कर सके तो आप अगर यसी वीडियो चाते हूँ तो आपने सही वीडियो पर किलिक करा है तो end तक इसी वीडियो में अगर आप बने रहेते हैं तो आपको एक इसी जान करें और इसी क्रीम के बारे में बताने वाला हूँ जो आपकी skin के अंदर तक जा कि आपकी skin को अच्छी तरह से maintenance बनाने में काफिय तक help करेगा अगर ये वीडियो आपको थोड़ी सी वे अच्छी लगती तो like करना और चैनल पर नहीं हो तो subscribe कर देना आप subscribe बिल्कुल नहीं करते हो वीडियो देखते हैं और आप चले जातो पिल्स गया आप चैनल को subscribe के लिए और वीडियो को लाइक कर दिया करूँ ठीक हैस दोगाइस बात करने वाला हूँ वीच हैजल किरिम के बारे में जो एक होमेपेतिक किरिम है जैसे कि आपको मैं बता देता हूँ यह अपको सबको पता हमारी स्किन पर दो तरह की स्किन पाए जाती है जो में स्किन को अच्छादर से मेंटेनेस बनाने में काफे तक हेल्प करती है दर्मिस नमसे इसकीन होती जो जो टानलमस करने सब्सक्त करने बाद वह यस्किन को बिल्कुल पतलबार्नेस को बल्सक्त बाद बना दितीज चर्ट ह या फिर हमारी स्कीन पर कई तरह की मिलेजमा इसकी बिल्कुर डल हो चुकी है तो उसको अच्छे तरह से मैंटनेस बनाने में काफियतिक हेल्प करती है दोगाइस यह एक यह सी किरी में जिसको डोक्टर भी देते हैं पैसेंट को उनको यूज करने से क्यूंकि यह ऐसी इसकी किरी में जिस परकर हमारी स्कीन परकार कोई प्रोब्लम किसी unters नुक्सान होता है अच्छे परकार कोई करूं क्या क्यूंट क्यूंब करने के बाद काफी टाइम लगाने बाद कंदने के लगाने के बाद स्कीन मिलता है तो जो मिलता है रिजल्ट मिलता है इसको अधाने कहें extrêmement ना पपन्तवर है इसको मिलेगा आप समय नरहीं होना तुष क्लाओक आपको जो तो यह वहारी स्कीन को अच्छा तरह से मेंटेनेस बनाती है उसके बहुत अच्छा इस क्रिम का मिलता है बट बट अच्छा खासा हमारी स्कीन पर लिफट मिलता है ठीकिन यूज करने का सबसाह अच्छा तरिक अपकी स्कीन के कलें करें काले फट कर सकते अगर आप आज की वीडियो का मकसद मेरा यही था कि आप इसको किस तरह से हमारी इस वीडियो पर बना रही है जिसे डिस्केशन में इसका लिंक देख सकते हो तो आज की वीडियो में इतना आता है वीडियो अच्छा रखती लाइक करना